जै माता की दोस्तों कैसे हो आप सब दोस्तों आप सभी का हार्दिक स्वागते महा काली बगत क्यान यूटुब चैनल में तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ जब काली माता आपकी परिक्षा लेने लगे तो तुरंत ये एक उपाय करना चाहिए परिक्षा जल्दी खतम होती है और जैसे मालो काली माता हो या कोई भी देवी देपता हो जिसका आप पूजन करते हो तो हर एक देवी देपता हर एक भगवान आपकी परिक्षा जरूर लेता है ऐसा नहीं कि परिक्षा कुछ लोगों की होती है ये हर लोगों की होती जो भक्ती पूज़ा पाट करते हैं उन्हीं लोगों की परिक्षा ली जाती है और परिक्षा क्यूं ले जाती है ये तो आपको मालूम ही होगा लेकिन मैं वीडियो में आज आपको ये बताऊंगी अगर आप किसी भी देवी देव के भक्त हैं तो आपकी जब देवी देवता परिक्षा लेते हैं तो आप लोगों को क्या करना चाहिए ये उपाय खतम भी हो जाएगी आपको जादा परिक्षा देनी नहीं पड़ेगी और आप परिक्षा में पास भी हो जाओगे चाहे माताकाली आपकी परिक्षा ले चाहे फिर कोई भी देवी देव ले तो भक्तों मैं आपको पूरी जानकारी के साथ बताऊंगी आपको वीडियो को ला वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुचे तो देखिए परिक्षा हर एक देवी देपता अपने भक्त की लेते हैं ठीक हमारी भी ली गई ती माकाली ने लीती तो जो माकाली की परिक्षा होती हो सबसे हाड और सबसे कठीन होती है एक बार को और जो देवी देपता है भगवान है वो आपकी परिक्षा कम लेंगे लेकिन माता काली जो है अपने भक्त की परिक्षा भूद बुरी हालत करके लेती है समझे रहे मिला आपको मैं बता हूँ जैसे पूजा पर्ट के आपने शुरुबात किये तो आपको सब ठीक हो रहा है पहले जैसा नहीं है लेकिन जब आपकी परिक्षा चलेगी बीच में मा आपकी परिक्षा लेगी तो आपको पहले जो पहले वाले आपके दिन ते वो आपको परिक्षा में दिखाए जाएंगे दुबारा तो आपको निरास्त नहीं होना है यह नहीं सोचना आप किसी भी देवीदेपता की एंवार करने ने तब आप जीवन के लिए न वह आपने लें तो लेकिन मैंने पूजा पाड अपनी छोड़ी नी पूजा पाड में जैसी करती थी वह दो आज देखा है और इसी की वजा से तो परिक्षा में आपको पास होना तो आपको तुरंत क्या कार्य करना है सनी वार के दिन या फिर मंगल वार के दिन एक नीमू की माला ले लेना ठीक है 21 नीमू की माला और उसके साथ एक मीठा पान ले लेना मीठा पान और नीमू की माला ये आपको दो चीज लेके जानिए कहां पर जानिए आपको जानिए दो माता से कह दो माता जो भी आप परिक्षां लेखें वो परिक्षां मेरी कम कीजिए मैं मेरी इतनी को नहीं अपकी परिक्षां केσειाबॉ तो मैंसे जो भी भूल चुक हुई हो गलती हुई है तो शमा करके चलना और महिया मेरी परिक्षा को कम करो और माता मुझे परिक्षा में पास करो ठीक है बस इतना आपको बोल देना है माता के गले में निम्बू की माला को आपको धार्ण कर देना है बल्लब आपको पहना दे जो भी मेरी परिक्षा आप ले रही हो, इसको आप जल्दी समाप्त करो, मैं यह नहीं कह रहा है कि मेरी परिक्षा मतलो, मेरी परिक्षा ले रही हो, तो माता समय मतलगा हो, कम समय में मेरी परिक्षा करो, और मुझे परिक्षा में पास भी करो, यह इतना भी आपको बोल दे आप जैसे ही आप बोलोगे अब जैसे ही मान लीजिए आपने मंदिर में जाके इस सब चीजे माता को चड़ा ही दी तो यह जैसी आप मंदिर में जाके चड़ा दोगे तो आपकी जो परिक्षा है वो कम कर दी जाएगी मान लो जैसे आपकी परिक्षा छे महीने की तो वो ती लेकिन याद रखना आपको अपनी पूज़ापड बिल्कुल नहीं छोड़नी है पूज़ापड छोड़ोगे तो उसमें आपका नुक्सान ही नुक्सान होएगा और परिक्षा में भी फेल हो जाओगे आगे आने वाले समय में कभी भी आप कामियाब भी नहीं हो पाओगे अबानी हो बनौश समय